इनके दो बच्चे भी आ तुके हैं आप देख सकते हैं इनके दो बच्चे भी आ तुके हैं सारे रेंबो के पठ्चे डाल दिये हैं आप देख सकते हैं सारे रेंबो के इस पैंदल के पठ्चे आपको नजर आएगे और मेरे ओलेंड बजिस के भी नजर आएगे और कलर दे कि आप माशाला एक शेट कलर है इन्हों ने कई जी कई नहीं तो क्रीम है अंडे दिये से और ये बच्च्च आप देख सकते हैं जोस्तों ये भी मुझे सेल करनी है है ये नई ये नए आव है और ये 5 बच्चे जिसमें से है वाइए ले निकाले दे जिसमें तीन बच्चे दुए कि जिसमें SEN बहुत बड़े ऊना एक पैर रह इंपो की यह है और साइज इसने भी तक्रीब दो या थीन बच्चे निकाल दिये इस तो बहुत सारे चाहिक देख सकता आप यह मेल के तो हैलो दोस्तों पेड़िगरी में आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं मैं आपका दोस्त आपका होश चलिम दिवान आपको आपकी अपने यूटुब चैनल में बहुत-बहुत वेलकम करता हूँ तो दोस्तों जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते यह मेरी कॉलोनी है और बहुत-बहुत माफी चाहूंगा बहुत दिनों बल्के बहुत महीनों के बात वीडियो अपलोड कर रहा हूं क्यूंकि काम बहुत था और कुछ भी टाइम नहीं मेरता कि मैं आपके लिए वीडियो बना सकूं और setup भी काफी update कर गिया था मैंने जैसे के आप जानते थे पहले मैंने सारे बर्स निकाल दिये थे फिर रखे थे फिर निकाले ठीकि दाना बहुत मेगा हो चुका था बर्स में कुछ था नहीं था और घर का दाना खिलाना पड़ता था वैसे तो मेरी होबी है इनको मैं कभी नहीं छोड़ता लेकिन कुछ काम के वज़े से टाइम भी नहीं मिर रहा था कब मैंने पूरा नया setup बनाया और कुछ नहीं चीजे रखी है जैसे कि आपको पता है कि मैंने rainbow का सोफ किया था तो इसी को आगे बढ़ा है काफी अच्छे अच्छे बच्चे मैंने उसमें निकाले है काफी अच्छे कलर बनायता आईए मेरा setup दिखाता हूँ और कुछ चीजे शेल के लिए भी है तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो मेरा नंबर है 76 00298325 इस नंबर पर वर्ट्सप किजिए तो मैं आपको उसकी फोटो वीडियो भेज दूँगा तो चलिए मेरे setup को देखते है दोस्तों सबसे पहले मैं overview दिखा दूँ और आपको बता दूँ के setup में थोड़ी सी मैंने साब सपाई नहीं की क्योंकि सर्दिया है देख सकते temperature बहुत कम है तो बहुत साफ सपाई करने से होता ही है कि थंड़क हो जाती है थोड़ा कचरा वगेरा मतलब कि खराब चीजे नहीं है इसका ही कचरा है तो इससे क्या है कि बच्चों को गर्माव वगेरा मिलता है तो देख सकते ये पूरी एक बड़ी पैर है कोकाटेल की आप देख सकते हैं यह पाईट का मेल है और स्कीमीनों की फीमेल है और यह दो बच्चे इहीं के है अब उसने दुसरी बार अंडे भी दे दिये है तो यह पेर भी शेल के लिए अगर आप खरीदना चाते है तो मुझे पॉंटक करें इसी के साथ दोस्तों यह मस्सा कली कबू तर दिशा आप बोलते हैं आप देख सकते हैं इनके दो बच्चे भी आ चुके है मासाला दोनों ही खूंस दुनग बच्चे आप देख सकते हैं तो ये पेर मेरे दोस्त की है इन्हों ने मुझे ब्रीड करने के लिए दी है इनके यहां पे यह पेर अंडे नहीं रख रही यो अंडे रखती थी तो अन फर्टाल एग रखती थी तो ये पेर इन्होंने मुझे दे दी है तो मैंने इसका इसका हिलाज वगरा कि के इसको केलसे विटामिन के कोर्स करा है तो दो बच्चे पहली दफ़ा इसमें दे दिये मेरे यहां पर इसी के साथ यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे नीचे और यहाँ पे सारी ब्रीडिंग पे रहा है और सारों के अंडे बच्चे है जैसा कि आप देख सकते हैं कि सारो के इसमें अंडे बच्चे अभी मैं ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी दीखा हूँ अभी आपको मैं ओवर्वियू दीखा देता हूँ और यहाँ पे यहाँ पे बड़ी सी कॉलोनी है यहाँ पे पहले मेरी बजरी हुआ करती भी लेकिन मैंने सारी निकाल दी है अब इसमें मैंने सारे रेंबो के पठ्चे डाल दिये हैं आप देख सकते हैं सारे रेंबो के स्पैंगल के पठ्चे आपको नजर आएगे और मेरे देन बज्जी के भी नजर आएगे और कलर्स देखिए आप माशालला एक सेफ कलर है इसमें इसारे पठ्थे इसमें कई एडल भी हो चुगे जो पस ब्रीट के थे आप यह कलर देख सकते हैं रेंबो में वायलेट कलर का यह पठ्था निकला है और इसी के साथ आपको फोनों म डीडल रहा हैं रेंबो में और इसमें से कई पठ्थे शैल के लिए यह अगर आप पराशेस करना चाहते हैं तो आप मुझत मेरे वाट्टॉब हो क्डेक्ट करें टृसुण इसमें से कुछ रखने है इसमें से क्प्छाए थे भी chale रहा क्डेक्ट है अगर आप लेना चा मसाल आप यह पठ्ठे का कलर देखिए बहुत ही घ्रे में रेंबो है और इस पेंगल वगेरा भी बहुत से है इसमें कुछी के साथ यह मैंने जावा की कॉलोनी थी इसमें दो पेर गोल्डियन फिंच के और कुछ बेंगोली फिंच छोड़ी थी तो यह गोल्डन फिंच यह जो अटे जिय थैज मैंने बेंगोली फिंच में जिय आप देख सकते ते इसमें आपको कुछ बच्चे नजर आएगे सायद दो बच्चे है यसे तो पांच बच्चे थे लेकिन तीन बच्चे मर गए क्योंकि ठन बहुत पढ़ रही थी तो जैसा कि आप जानते कि बेंगोली फिंच बहुत ही वीक होती है गोल्डन फिंच बहुत ही वीक होती है तो इसके बच्ची इसके लिए मर गए और आप य यहां पर फिर से एग देती है तो आप इसकी खुब्सूरती देख सकते है जोस्तों यह भी मुझे सेल करनी है सारी ब्रीदिंग पेरा यह अंडेश्चे देटी पेरा है लेकिन मैं इनको समाल नहीं सकता यह भी आप खरीदना चाहते है तो मुझे contact जरूर करें अब चलिए मैं आपको अपनी छोटी सी ब्रेदिंग प्रोग्रेस भी दिखा देता हूं दोस्तों सबसे पहले एक पेर ये है अभी अभी ये नहीं नहीं पेर लगाई है और female egg देने ही वाली है ये भी एक rainbow की पेर है मेरे पास इस इसी के साथ दोस्तों ये एक और rainbow की पेर है वैसे तो इसे full body grey पेर कहा जाता है ये original rainbow नहीं कहीं जाएगी क्योंकि इसके उपर dot है तो full body grey इसको कहा जाता है लेकिन इसी में से rainbow निकलते है इसके बच्चे भी मैं आपको दिखाता हूं ये आप इसके बच्चे देख सकते है चार बच्चे है जिसमें से ये violet rainbow भी आये है और माव के भी rainbow आये है और बेहतरीन बच्चे है ये इसी के साथ एक पेर ये है इसके भी तीन चार बच्चे है दोस्तों अब इसके साथ एक पेर ये है ये आप मेल लेख सकते है माशाल्ला इसकी साइज वगेरा गोल्डन फेस में ये rainbow गा मेल है और इसके पांच बच्चे जिसमें से कि 7 बच्चे थी य्या देने वाली कि यह इसकी फिमेश है और फिम लें दोबारा एक दे दिये यह घ्रे की फिमेल है तो यह वह वाहल एक बच्चे निखालती है माशाला और इस बच्चे आप देख सकते हैं इसके बहुत सी खुबसूरत कलर में है बच्चे तीन वाइल एक है और ये दो ग्रे टाइब की निकाले ये भी डाइलूट में वाइल एक है और इसी के साथ एक पेर रेंगो की ये है दोस्तों माशाला इसने भी चार एक दिये है पिछली बार इसने पांच बच्चे निकाले थे जिसमें से एक वाइल एक और चार कोबाल्ड यानि ब्ल्यू कलर के थे और ये दुबारा एक दे दिये इसने आप ये पेर देखे कितनी बहतरिन कलर कॉलिटी ये इसके और दोस्तों एक पेर ये है ये माव की खिमेल और गोल्डन फेस में वाइल एक का मेल है और साथ इसने भी तक्रीबन दो या तीन बच्चे निकाल दिये जिसको मैं अटा के दिखा दाऊं ये बच्चे ये मेल मेर इसने गर का ही है पठ्था और फर्स्ट बार इसने ये ब्रीडिंग की है मेरे यहाँ पे और ये लास्ट पेर है ये डाइलूट का रेमबो का मेल है साइज वगेर आप इसकी चेक कर सकते है किसनी बैचरिन साइज का ये मेल है और ये पिछली बार इसने चार बच्चे इसी जयसे निकाले है और ये female ने दोबारा बहुत सारे 7-8 एग देदिये है ये last pair में आपको दिखाता हूँ Holland की पैर ही ये देख सकते अब ये male की size माशालरा आप देख सकते है और बहुत सारे एग दे दिये इसने 6-6 एग दिये है इसकी फिमेल भी मैं आपको दिखाता हूँ यह स्पेंगल का मेल और स्पेंगल डबल फेक्टर की फिमेल है वैसे इसको लोग लुटी नो बोलेगे लेकिन यलो या वाइट कलर में बलेक आईज हो और उसकी नोस जो नोर्मल बजरी जैसी है तो इसको डबल फेक्टर अग trip करना पड़ेगा तो यह सारे पठ्ट्ञा आप देख सकते हैं इसकी धानेड्स alm int i2 वजाता है यह सहां caminho यह त्याइप करूंगा तो इसमें से अगर आप कुछ लेना चाहते हैं तो मुझे बताए अगर देने के होतर मैं दे दूंगा नहीं देने को रखने के होतर रखूंगा और यह देखिए यह देखिए आप यह सब रैंबो स्केंगल के बच्टी हैं मेरे पास आप यह देखिए रैंबो का क्या खुश्चूरत कलर कॉलेट यह सी तो दोस्तों यह वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें अच्छा सा कॉमेंट करें और अब से रेग्जिलरी वीडियो में बनाने की कोशिश करूंगा और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब् जुसर का शाथ शेयर करें अल्ला अबीश की अमानिल्ला